उत्तराखंड के अल्मोड़ा में द्वारहाट में एक परिवार रहता है। इस परिवार ने सालों पहले अपने फैमिली हेड को खो दिया था, जिनका नाम था नायक चंद्रशेखर। नायक चंद्रशेखर आर्मी का हिस्सा थे। उन्नीस सौ चौरासी में उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ सियाचिन से युद्ध लड़ा था, जहां पर हमारे देश के कई सारे सैनिकों को शहादत हासिल हुई थी। नायक चंद्रशेखर भी उसी टीम का एक हिस्सा थे। हालांकि जहां दूसरे सैनिकों की बॉडीज मिल गई, वहीं नायक चंद्रशेखर की बॉडी कभी रिकवर ही नहीं हुई। लेकिन परिवार को इंतजार था कि कभी ना कभी उन्हें अपने बेटे की झलक जरूर मिलेगी, फिर चाहे वो जिंदा हो या फिर मरा हो। और अब ऐसा हुआ है। पूरे अड़तीस साल इंतजार करने के बाद नायक चंद्रशेखर की बॉडी मिल गई है। ये बॉडी वहीं मिली है जहां से उन्होंने युद्ध लड़ा था, सियाचिन पर जहां बंकर था, जहां पर उन्नीस सौ चौरासी में सभी सैनिक रुके थे, उस बंकर में ही नायक चंद्रशेखर की बॉडी मिली है। सबसे बड़ी बात, इतने सालों जो बॉडी रिकवर नहीं हुई वो अब अचानक से कैसे हुई? इसके पीछे रीज़न है ग्लेशियर का पिघलना। पिछले कुछ समय से सियाचिन के ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं और जैसे ही ग्लेशियर्स पिघलते हैं तो इंडियन आर्मी की तरफ से सर्च ऑपरेशन किए जाते हैं, क्योंकि कई बार युद्ध में सैनिकों की बॉडीज़ नहीं मिलती है और तब आर्मी की तरफ से ये सर्च ऑपरेशन रखे जाते हैं। इसी तरह से इस बार जब सियाचिन में बर्फ कम हुई तो गुम हुए सैनिकों के लिए ये सर्च ऑपरेशन रखा गया था और उसी सर्च ऑपरेशन से नायक चंद्रशेखर की बॉडी मिल पाई है। उनके बिल्ले से उन्हें पहचाना गया, जो आर्मी की तरफ से उन्हें नंबर दिया गया four one six four five eight four. इस नंबर का बिल्ला उस बॉडी पर था, जिसके बाद उस नंबर से उनकी पहचान हुई और आर्मी ने कंफर्म किया कि ये नायक चंद्रशेखर ही है। जिसके बाद नायक चंद्रशेखर की बॉडी को वहां से एयरलिफ्ट करके अब परिवार तक पहुंचाया जा रहा है। परिवार दुखी तो है ही, लेकिन खुश भी है इस बात से कि उन्होंने अपने बेटे के अंतिम दर्शन नहीं किए थे और वो जो गर्व वाला अंतिम संस्कार उनका होना था वो नहीं हो पाया था, क्योंकि उनका शरीर नहीं मिल पाया था, उनकी डेड बॉडी नहीं मिली थी। फाइनली अब उन्हें अपने बेटे के दर्शन हो जाएंगे। आर्मी की तरफ से जल्द ही उनकी बॉडी को यहाँ उनके घर लाया जाएगा और फिर पूरे प्राउड के साथ, सल्यूट के साथ उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा।